अब देखिए, अब हम बात करेंगे purpose of fmea की, कि fmea का पर्पस क्या है। देखो दोस्तों, इसमें हमने आपसे जब डिस्कस कर रहे थे शुरुआत में तो हमने एक बात और कही थी कि टाइप ऑफ रिस्क की हम बात करेंगे। ठीक है, हम टाइप ऑफ रिस्क पहले देखेंगे कि टाइप ऑफ रिस्क क्या है और कितने तरह की रिस्क होती है जो fmea में इन्वॉल्व होती है। किसी ऑर्गेनाइजेशन में जो रिस्क होती है जो fmea से रिलेट कर सकती हैं या करती हैं, उनके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं ताकि आपको purpose of fmea तब समझ आ जाएगा। तो देखिए, सबसे पहली जो रिस्क होती है वो होती है फाइनेंशियल रिस्क। ठीक, फाइनेंशियल रिस्क का मतलब यह है कि अगर आपको कोई रिस्क पता चली, आपने कोई रिस्क आइडेंटिफाई करी, आपने रिस्क का असेसमेंट किया, आपको रिस्क पता चली, अब उस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए जो आप कंट्रोल मेजर्स यूज कर रहे हैं, मान लीजिए वो कंट्रोल मेजर्स यूज करने के बाद आपका जो फाइनल प्रोडक्ट है या जो आपका प्रोडक्ट है वो प्रॉफिटेबल नहीं है। मतलब रिस्क का कंट्रोल मेजर आपको इतना एक्सपेंसिव, इतना कॉस्टली पड़ जाएगा कि वो प्रोडक्ट आपका प्रॉफिटेबल, प्रॉफिटेबल बचेगा ही नहीं। तो ऐसी जो रिस्क होती है ये फाइनेंशियल रिस्क होती है। पहली रिस्क तो ये रिस्क है जो फाइनेंशियल रिस्क है। दूसरी जो रिस्क है वो टाइम रिस्क है। दूसरी जो रिस्क है वो टाइम रिस्क है। अब टाइम रिस्क में क्या है कि मान लीजिए आपने, आपने रिस्क आइडेंटिफाई कर ली, आपने रिस्क का असेसमेंट किया, आपको रिस्क पता चली, उस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए, रिडक्ट करने के लिए आपको इंप्रूवमेंट करना है, और वो जो इंप्रूवमेंट है वो बहुत टाइम टेकिंग है। उस इंप्रूवमेंट को जब आप इंप्लीमेंट करने जाएंगे उसमें इतना टाइम लग जाएगा कि आपका जो प्रोजेक्ट का टाइम है वो खत्म हो जाएगा। ठीक, उतना आपके पास टाइम नहीं है। देखिए, यहाँ पे जो भी काम होता है वो टाइम बॉन्डेड होता है। कंपनियों में, ऑर्गेनाइजेशन में जो भी काम किया जा रहा है उसमें टाइम की बाउंडेशन होती है। तो अगर मान लीजिए आपने रिस्क आइडेंटिफाई कर ली, रिस्क का असेसमेंट हो गया और पता चल रहा है उसमें इंप्रूवमेंट में जो, जो, जो इंप्लीमेंटेशन करना होगा उसको करने में टाइम बहुत ज़्यादा जा रहा है, तो ये इस तरह की जो रिस्क होती है ये टाइम रिस्क होती है। ये रिस्क स्ट्रेटेजी रिस्क है। ये एक ऐसी रिस्क है जिसमें आपने जो इंप्रूवमेंट इंट्रोड्यूस किया, ठीक, उसके बावजूद आपका जो प्रोडक्ट है वो अनप्रॉफिटेबल रह गया। आपने इंप्रूवमेंट जो इंट्रोड्यूस किया, जो आप, जो आप कंट्रोल करने के लिए जो आपने सिस्टम इंप्लीमेंट कर, किया, कर दिया, और उसके बाद आपका जो प्रोडक्ट है वो अनप्रॉफिटेबल हो गया। मतलब ये जो आपकी रणनीति थी वो कहीं ना कहीं फेल हो गई, आपकी स्ट्रेटेजी फेल हो गई। तो इस तरह की जो रिस्क है ये स्ट्रेटेजी रिस्क कहलाती है। और लास्ट रिस्क जो होती है वो होती है टेक्निकल रिस्क।
टेक्निकल रिस्क, देखिए टेक्निकल रिस्क में क्या है कि प्रोडक्ट या प्रोसेस में जो फेल्योर हो सकता है उससे जुड़ी हुई जो रिस्क होती है वो टेक्निकल रिस्क होती है। मतलब प्रोडक्ट है आपका या जो आपका प्रोसेस आप कर रहे हैं उसमें जो रिस्क होगी, प्रोडक्ट प्रोसेस में फेल्योर की वजह से जो रिस्क आपको नजर आ रही है, जो फेल्योर हो जाने पर जो उनमें रिस्क आपको दिखती है वो रिस्क टेक्निकल रिस्क कहलाती है। तो कहने का मतलब यह है कि जो शुरू की तीन रिस्क थी, क्या उनका असेसमेंट हम potential failure mode and effect analysis में कर सकते हैं? तो वो नहीं किया जा सकता। सिर्फ आप टेक्निकल रिस्क का जो रिस्क असेसमेंट जिसकी हम बात कर रहे थे, डिफेक्ट प्रिवेंशन के लिए रिस्क असेसमेंट किया जाता है, और ये जो मेथड है ये fmea कहलाती है। हमने इसकी बात पहले ही कर ली, व्हाट इज fmea में हमने इस चीज को डिस्कस किया। तो वो कौन सी रिस्क होगी जिसका असेसमेंट करना है? तो टेक्निकल रिस्क होगी। तो आप जब भी बात करते हैं ठीक रिस्क असेसमेंट की, तो आपको टेक्निकल रिस्क का असेसमेंट करना है। और ये purpose of fmea की जब हम बात कर रहे हैं तो अब आपको क्लियर समझ आएगा कि हमने पहले ये टाइप ऑफ रिस्क क्यों डिस्कस करी। अब हम purpose of fmea समझेंगे तो आपको इजीली समझ आएगा। तो देखिए purpose of fmea क्या है, रिस्क रिडक्शन की जो टेक्निकल एस्पेक्ट है उसको, उसको जब आप एड्रेस करते हैं उस चीज के लिए आप fmea को यूज करते हैं। तो fmea का पर्पस क्या है? रिस्क रिडक्शन, रिस्क रिडक्शन की टेक्निकल एस्पेक्ट को एड्रेस करने के लिए fmea यूज किया जाता है। तो fmea का पर्पस ये है, रिस्क रिडक्शन की, रिस्क रिडक्शन की मतलब रिस्क को कम करने के लिए जो उसकी टेक्निकल एस्पेक्ट है, जिस हम टेक्निकल रिस्क की बात कर रहे थे कि उसमें क्या टेक्निकल एस्पेक्ट्स हो सकती हैं, रिस्क, रिस्क रिडक्शन की टेक्निकल एस्पेक्ट को एड्रेस करते हैं आप इसमें, ठीक है। और ये जो है इसके लिए आप fmea का यूज करते हैं, fmea यूज किया जाता है। मतलब fmea का यूज या purpose of fmea आप अगर बात करें तो ये इसलिए होता है ताकि आप जो भी टेक्निकल रिस्क है उसको एलिमिनेट करने की कोशिश करें, उसको रिड्यूस करने की कोशिश करें। और ये जितना भी काम किया जाता है, ये इन चीजों को जो एड्रेस किया जाता है वो fmea के जरिए किया जाता है, fmea के द्वारा किया जाता है। तो ये है purpose of fmea या fmea का पर्पस आपको यहां पर क्लियर होता है इससे। तो ये बात हुई purpose of fmea की।